नमस्कार, आप देख रहे हैं patna news twenty four live. खबर बगहा के मधुबनी प्रखंड क्षेत्र से है, जहां अब गंडक नदी के कटाव की रोकथाम के लिए एक अनोखी पहल करते हुए स्थानीय लोगों के साथ प्रखंड प्रमुख प्रतिनिधि ने किया गंगा आरती और आराधना। वही इस कार्यक्रम में सैकड़ों की संख्या में स्थानीय लोग मौजूद रहे। गंडक पार के मधुबनी प्रखंड क्षेत्र के रंगलही और गदियानी टोला गांव के समीप गंडक नदी महीनों से कटाव कर रही है। हालांकि नदी के जलस्तर में उतार चढ़ाव जारी है, जिससे कटाव की स्थिति कम होने का नाम नहीं ले रहा। वही कटाव की रोकथाम के लिए बाढ़ नियंत्रण विभाग की टीम चौबीस घंटे तटबंध पर अपना डेरा डाले हुए है। किंतु इसी बीच आज मधुबनी प्रखंड प्रमुख प्रतिनिधि विजय सिंह चंदेल ने कटाव की रोकथाम और रूठी हुई गंडक नदी के प्रकोप से बचाने के लिए एक अनोखी पहल किया है। विजय सिंह चंदेल ने गदियानी टोला के कटाव स्थल पर पूरे विधि विधान के साथ पूजा अर्चना किया। उसके बाद गंगा को मनाने के लिए आरती भी किया। विजय सिंह चंदेल ने बताया कि गंडक नदी के कटाव से स्थानीय लोगों की नींद उड़ी रहती है। लोगों को हमेशा खतरे का अंदेशा सता रहा है। अगर गंडक नदी ने तटबंध का कटाव कर दिया तो दर्जनों पंचायत जलमग्न हो सकते हैं। हालांकि विभाग कटाव को रोकने और तटबंध को बचाने के लिए अपने पूरे तंत्र के साथ इस कटाव स्थल पर रात दिन लगा हुआ है। इसी बीच रौद्र रूपी गंडक नदी को मनाने के लिए आज गंगा आरती और पूजा अर्चना किया गया है, ताकि हो रहे कटाव को किसी तरह से रोका जा सके, जिससे क्षेत्र के लोग चैन की नींद सो सके।
यहाँ पे कटाव लगा है एक महीने से, पूरा गांव यहाँ पे तबाह है, हमारा प्रखंड तबाह है, पूरा पंचायत तबाह है। और कल हम लोग क्षेत्र भ्रमण के द्वार घूम रहे थे और कटाव निरीक्षण पे भी रोज जाते हैं। यहाँ पे अधिकारी भी चीफ इंजीनियर स्तर से लेके patna और निचले स्तर पे स्कूटी से लेके जे ई और एस डी ओ सारे लोग लगे हुए हैं तन मन से, मगर यहाँ पे कटाव अपना विकराल रूप ले लिया है और अस्तित्व खतरे में है गांव का। इस वजह से ग्रामीणों ने कहा कि कुछ हम लोग पूजा पाठ भी और गंगा की आरती किया जाए, जिससे हम लोग गंगा जी के प्रकोप से, बाढ़ के प्रकोप से बच सकें।